इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग रिव्यू करने वाले हैं निप्पॉन इंडिया के स्मॉल कैप फंड का। जी हाँ, जिसके अंदर मेरी भी पर्सनल यहाँ पे एसआईपी चल रही है, तो अपनी एसआईपी की परफॉर्मेंस दिखाऊंगा। हाईएस्ट एयूएम साइज है इस स्मॉल केस का, इकतालीस हजार करोड़ से भी ज्यादा का पैसा निवेश हो रखा है। पूरी की पूरी स्मॉल कैप कैटेगरी के अंदर टॉप के नंबर वन के ऊपर है, जिसका एयूएम साइज सबसे बड़ा है। प्लस इसको हम लोग कंपेयर भी करेंगे क्वांट के साथ में, एचडीएफसी के साथ में, एसबीआई और एक्सिस के साथ में, और जानने की कोशिश करेंगे कि दो हज़ार चौबीस के अंदर क्या आप nippon India small cap को एसआईपी के लिए या फिर वन टाइम इन्वेस्टमेंट के लिए भी यहाँ पे आप स्मॉल कैप कैटेगरी के अंदर कंसीडर कर सकते हो कि नहीं। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहले मैं आपको अपनी एसआईपी की परफॉर्मेंस दिखाना चाहूंगा जो कि आप स्टॉक के अंदर चल रही है। वैसे तो स्मॉल कैप के अंदर मैंने क्वांट के अंदर भी एसआईपी लगा रखी है और मैंने अपनी परफॉर्मेंस जो है इसके पिछले वाले वीडियो के अंदर भी बता रखी थी। प्लस स्मॉल कैप कैटेगरी के अंदर इंडेक्स फंड भी होते हैं, उसमें भी आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, लेकिन आपको कौन सा चूज करना चाहिए उसके ऊपर भी मेरा अलग से वीडियो बना हुआ है, जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सात इंस्टॉलमेंट मेरी अभी तक जा चुकी है निप्पॉन के अंदर और अभी तक मुझे जो है अट्ठारह परसेंट का ये एब्सोल्यूट रिटर्न यहाँ पे दे चुका है। तो देखिए गाइस सिंपली तरीके से अगर आप एयूएम साइज वाइज बात करो, यानी किस स्कीम के अंदर सबसे ज्यादा यहाँ पे स्मॉल कैप कैटेगरी के अंदर पैसा लगा हुआ है, तो उसके अंदर निप्पॉन का ही नाम आता है, इकतालीस हजार करोड़। और यहाँ पे इंटरेस्टिंग फैक्टर ये है, अगर आप सेकंड नंबर और थर्ड नंबर के साथ में कंपेरिजन करते हो, जैसे कि एचडीएफसी हो गया या फिर एसबीआई का स्मॉल कैप हो गया या फिर एक्सिस का स्मॉल कैप हो गया, तो इन तीनों के बीच में जो डिफरेंस है वो दस से पंद्रह हजार करोड़ का है। जी हाँ, यानी कि इतने पैसे का डिफरेंस, तो आप इसी से अंदाजा लगा सकते हो कि कौन सी स्कीम सबसे पुरानी और कौन सी स्कीम सबसे ज्यादा यहाँ पे पॉपुलर है। बस गाइस अगर यहाँ पे मैं एक्सपेंस रेशियो की यहाँ पे बात करूँ तो निप्पॉन इंडिया का एक्सपेंस रेशियो केवल पॉइंट सिक्स सेवन परसेंट का है, क्वांट का थोड़ा सा ज्यादा रहता है पॉइंट सेवेंटी सेवन परसेंट का है, एचडीएफसी का जो है पॉइंट सेवन टू परसेंट का है और एक्सिस का जो है पॉइंट फाइव फाइव परसेंट का है। एग्जिट लोड सभी के अंदर एप्लीकेबल है अगर आप एक साल से पहले एग्जिट मारते हो। निप्पॉन की अच्छी बात है केवल एक महीने के अंदर ही एग्जिट लोड आपका खत्म हो जाता है, यानी उसके बाद में अगर आप एग्जिट करोगे तो कोई भी आपका एग्जिट लोड नहीं लगने वाला है। यहाँ पे कोई भी लॉक इन नहीं रहता है और आपका जो इन्वेस्टमेंट है आप सौ रुपए की एसआईपी के साथ में यहाँ पे शुरुआत कर सकते हो। तो ये भी काफी अच्छी चीज है रिटेल इन्वेस्टर के लिए कि अगर छोटा अमाउंट भी है तब भी आप इस कैप के अंदर यहाँ पे स्टार्ट कर सकते हो। इसके अलावा गाइस यहाँ पे अगर मैं रेटिंग्स की बात करूँ तो आप लोगों को पता होगा हमारे इंडिया के अंदर वैल्यू रिसर्च जो है फर्म्स वगैरह है जो कि बेसिकली यहाँ पे म्यूचुअल फंड्स को रेटिंग देती है, क्रिजल वगैरह भी है। तो अगर मैं Nippon India small cap fund की बात करूँ तो उसकी वीआरओ की रेटिंग फोर स्टार की रेटिंग है, क्वांट की यहाँ पे थ्री स्टार की रेटिंग है, एचडीएफसी की भी थ्री स्टार की रेटिंग है और एक्सिस की फाइव स्टार की रेटिंग है। एवं अगर मैं क्रिजल की भी बात करूँ तो निप्पॉन की रेटिंग इसने अपग्रेड करके फाइव स्टार की कर दी है। जी हाँ, तो ये भी काफी अच्छा पैरामीटर है किसी भी म्यूचुअल फंड को जज करने का। इसके अलावा गाइस अगर यहाँ पे मैं रिटर्न्स का सिंपली तरीके से कंपेयर करूँ तो आप मेरे स्क्रीन के सामने तीन महीने, छह महीने, एक साल, तीन साल और पांच साल का कंपेरिजन देख सकते हैं।
एक साल की बात करो तो निप्पॉन ने 54 परसेंट का रिटर्न निकाल के दिया है, सबसे हाईएस्ट निकाल के दिया है पूरी की पूरी स्मॉल कैप कैटेगरी के अंदर, almost equal to quant small cap. H D F C की बात करो तो 49 परसेंट है, एक्सिस का बात करो तो 38 परसेंट है। लेकिन अगर आप तीन साल पाँच साल के बीच में कंपैरिजन करते हैं तो पाँच साल में इसका सी ए जी आर जो है थर्टी परसेंट का निकल के आता है, क्वांट का थर्टी फाइव निकल के आता है, एच डी एफ सी का जो है ट्वेंटी थ्री निकल के आता है, वहीं पे एक्सिस का ट्वेंटी एट परसेंट का निकल के आता है। रिस्क रेशियो की बात करो तो यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग फैक्टर निकल के आता है। निप्पॉन इंडिया का अगर आप बीटा देखेंगे तो एक से कम है, यानी कि ये लेस रिस्की है एज कंपेयर टू क्वांट, जहाँ पे एक से ज्यादा का बीटा निकल के आता है। स्टैंडर्ड डिविएशन के अकॉर्डिंग यार आपको जो है क्वांट के ऑलमोस्ट इक्वली यहाँ पे आपको दस का जो है अल्फा देखने को मिल जाता है। बाकी H D F C Axis के अंदर दोनों के अंदर सेम अल्फा देखने को मिलेगा। अब गाइस बात करते हैं कि लेट सपोज अगर आपने दो यहाँ पे स्मॉल कैप कैटेगरी के म्यूचुअल फंड को भी चूज कर रखा है, उसमें भी अगर आप एसआईपी कर रहे हैं तो क्या ओवरलैपिंग होने के चांसेस है? तो बिल्कुल नहीं। यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर आप टॉप तीन सेक्टर उठाते हो या टॉप फाइव होल्डिंग्स भी उठाते हो तो यहाँ पे आप देख सकते हैं निप्पॉन के अंदर क्वांट के अंदर कभी भी आपको होल्डिंग जो है यहाँ पे मैच नहीं मिलने वाली, ना ही एच डी एफ सी या ही एक्सिस के अंदर। यानी सभी जितने भी हमारे स्मॉल कैप कैटेगरी के फंड्स होते हैं उन सभी में आपको जो है डिफरेंट डिफरेंट होल्डिंग्स देखने को मिल जाती है, क्योंकि भाई पूरी की पूरी जो है ढाई सौ कंपनियां होती है यहाँ पे मैनेजर के पास में, तो वो इजीली यहाँ पे पिकअप कर सकता है। लार्ज कैप के अंदर पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है ओवरलैपिंग होने के, लेकिन यहाँ पे ऐसा कोई ज्यादा जो है चांसेस आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो देखिए गाइस अगर मैं ओवरऑल यहाँ पे कंपैरिजन करना चाहूँ सिंपली तरीके से तो आप स्क्रीन के सामने देख सकते हैं पिछले पांच सालों के अंदर इसने थर्टी परसेंट का सी ए जी आर निकाल के दिया है और दस सालों के अंदर अट्ठाईस परसेंट का सी ए जी आर निकाल के दिया है। और पूरी की पूरी अगर आप रैंक विद इन the category भी देखेंगे दस सालों के भीतर, तो दस सालों में हमेशा ये टॉप वन नंबर की रैंकिंग के ऊपर खड़ा हुआ है। अगर आपने इसने पिछले दस सालों के अंदर एसआईपी भी की होती तो अभी तक आपको जो है छब्बीस परसेंट का सीएजीआर जो है पिछले दस सालों के अंदर देखने को मिल जाता। स्टॉक्स में गाइस इसके अंदर फिफ्टी फाइव परसेंट आपको स्मॉल कैप इन्वेस्टमेंट देखने को मिल जाएगा, मिड कैप कंपनीज नाइन परसेंट है और लार्ज कैप फाइव परसेंट के समथिंग है। दो सौ तीन स्टॉक्स है इसके अंदर टोटल। और यहाँ पे आप टॉप टेन होल्डिंग्स देख सकते हैं, ट्यूब इन्वेस्टमेंट लिमिटेड हो गया, H D F C bank हो गया, केपीआईटी टेक्नोलॉजीज हो गया, अपार इंडस्ट्रीज, भारत हैवी इलेक्ट्रॉनिक्स वगैरह हो गया। तो ये सारी की सारी टॉप टेन होल्डिंग्स के अंदर मोस्टली आपको स्मॉल कैप मिलने वाली है। इसके अंदर केवल आप एचडीएफसी बैंक को छोड़ दीजिए तो एचडीएफसी बैंक केवल एक प्राइवेट सेक्टर बैंक जो है यहाँ पे लार्ज कैप कैटेगरी के अंदर है, बाकी सारी आपको स्मॉल कैप दिखेगी। साथ में गाइस अगर आप निफ्टी स्मॉल कैप 250 इंडेक्स को भी यहाँ पे ट्रैक करते हो तो आप मेरी स्क्रीन के सामने देख सकते हैं इसने यहाँ पे पिछले कई सालों से हमेशा यहाँ पे इंडेक्स को बीट किया है। अगर यहाँ पे मैं ऑल भी जो है सेलेक्ट कर लेता हूँ तो आप देख सकते हो दो हज़ार चाहे चौदह से ले लो, पंद्रह से ले लो, सोलह से ले लो, आप यहाँ पे ग्राफ देख सकते हो। ये जो रेड लाइन आपको येलो टाइप वाली जो लाइन दिख रही है वो इंडेक्स फंड की है और ये जो ब्लू वाली लाइन दिख रही है वो इस एक्टिव म्यूचुअल फंड की है। तो इंडेक्स भी अगर आप एक्टिव से यहाँ पे कंपेयर करोगे तो डेफिनेटली Nippon small cap fund ने काफी अच्छे रिटर्न्स यहाँ पे आप लोगों को बना के दिए हैं। तो देखिए गाइस, अगर मैं ओवरऑल यहाँ पे समराइज करना चाहूँ, अगर आप यहाँ पे कोई भी active small cap mutual fund देख रहे हो एसआईपी करने के लिए स्पेशली, तो डेफिनेटली आप निप्पॉन इंडिया को कंसिडर कर सकते हो। अगर आपने पहले से भी कोई ऑल म्यूचुअल फंड यहाँ पे ले रखा है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ओवरलैपिंग यहाँ पे ज्यादा नहीं होगी, तो आप इसको भी यहाँ पे कंसिडर वगैरह कर सकते हो। बाकी गाइस स्मॉल कैप के अंदर मैं कभी भी लमसम के अंदर इन्वेस्ट नहीं करता। वो अलग बात है कि मार्केट बहुत ही ज्यादा क्रैश हो जाए, बॉटम के ऊपर हो, तो डेफिनेटली आप यहाँ पे कंसिडर कर सकते हो। लेकिन हमेशा अगर आप एक रिटेल इन्वेस्टर हो तो डेफिनेटली आपको हमेशा स्मॉल कैप कैटेगरी के अंदर एसआईपी करनी चाहिए, क्योंकि इसके अंदर आपका रिस्क भी हाई होता है। जिस दिन मार्केट गिरेगा उस दिन आपको नेगेटिव रिटर्न्स भी देखने को मिल जाएंगे। तो guys hope you like this video, please subscribe channel. अगर आप डायरेक्टली म्यूचुअल फंड्स ऐप्स के थ्रू इन्वेस्ट करना चाहते हो तो सभी की सपोर्टेड लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। बाकी आप लोगों के कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.